Hi everyone, welcome back to the channel. तो बिना टाइम वेस्ट किए फटाफट से शुरू करते हैं अपनी रेमेडी। इसके लिए हमें चाहिए एक बीटरूट, चुकंदर, एक आंवला। इसे हमें क्या करना है, कद्दूकस करना है। तो टाइम वेस्ट नहीं करना है, फटाफट से रेमेडी को स्टार्ट कर दीजिए और मेरे साथ साथ आप बना सकते हैं ताकि कोई कन्फ्यूजन नहीं हो। बीटरूट को अच्छे से वॉश कर लेना है और इसे हम ग्रेट करेंगे। जिस भी तरह से आप ग्रेट करना चाहें कर लीजिए, क्योंकि ग्रेट करने से ना इसका जो एसेंस है, इसका, इसकी जो प्रॉपर्टीज़ है ज़्यादा अच्छे से हमें हेयर पैक में मिल जाएंगी। और what better than a fresh beetroot and amla, कोई भी पाउडर से अच्छा है ना, फ्रेश लेके आइए, इस तरह से ग्रेट कर लीजिए। वीडियो को कर दिया मैंने फास्ट फॉरवर्ड ताकि आप सबका टाइम वेस्ट नहीं हो। ये देखिए कितने बढ़िया तरीके से ये ग्रेट हो चुका है। बिल्कुल छोटे-छोटे पीसेस करने हैं इसलिए मैंने ग्रेट किया है, वरना मैं कट भी कर सकती थी। और एक एक ही दोनों लिया है मैंने अपनी हेयर लेंथ के हिसाब से। तो ये हमारा मिक्सचर बन के तैयार हो गया है। अब हमें इससे क्या करना है, हमें इससे बनाना है एक डिकॉक्शन, जिसमें हम जैसे ना बीटरूट पाउडर और आंवला पाउडर यूज़ करते थे, हमें आज ग्रेटेड यूज़ करना है आंवला एंड बीटरूट। लोहे की एक कढ़ाई ले लीजिए, गैस का फ्लेम ऑन कर लीजिए और लोहे की ही लीजिएगा। एक बड़ा ग्लास पानी डाल लीजिए और इसमें हम दोनों ही चीज़ें जो हमने कद्दूकस करके रखी हैं ना वो डाल देंगे और इसे धीमी आंच पे हम बॉईल करेंगे जब तक ये पानी ना हाफ में रिड्यूस नहीं हो जाए और इसका पूरा डिकॉक्शन हमें मिल नहीं जाए। आप सोच भी नहीं सकते हैं कि ये डिकॉक्शन कितना मैजिकल है आपके हेयर के लिए। सफ़ेद बालों को तो काला करेगा ही, साथ ही साथ इसमें आंवला है जो बालों को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करने वाला है। आपके बाल सिल्की शाइनी स्मूथ भी नज़र आएंगे कॉफ़ी की वजह से, बीटरूट की वजह से। कॉफ़ी भी मैंने रैंडमली एक से दो चम्मच डाल लिया है, कैप से मेजर किया है तो ये दो चम्मच होगा। अब इसे हम बॉईल कर लेंगे। बगल में मैं बना रही हूँ खाना <laughs> तो खाने की प्रिपरेशन भी साथ में चल रही है, सब्ज़ी बन रही है और यहाँ मेरा हेयर पैक का डिकॉक्शन बन रहा है। ठीक है, इसे अच्छे से बॉईल कर लीजिए। एक बार जो फर्स्ट बॉईल आता है ना उसे हाई फ्लेम पे कर लीजिए और उसके बाद स्लो फ्लेम पे इसे आराम से बॉईल होने दीजिए ताकि इसकी पूरी गुडनेस एक्सट्रैक्ट इस पानी में आ जाए और फिर हम इस पानी का यूज़ करेंगे। आप चाहें तो आप इस पानी को यूज़ भी, अ, मतलब स्टोर करके भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एक हफ्ते के लिए मैं स्टोर करके रखती हूँ। जब भी ना मुझे पंद्रह दिन बाद दोबारा से हेयर पैक लगाना होता है तो मैं इसी पानी का यूज़ कर लेती हूँ। दस से पंद्रह दिन आराम से आप स्टोर करके रख सकते हैं अपने फ्रिज में, कोई भी टेंशन नहीं है, क्योंकि हर बार थोड़ा ज़्यादा ही बन जाता है। बनने के बाद गैस का फ्लेम बंद कर देना है और इसे हम ट्रांसफ़र कर लेंगे एक ग्लास कंटेनर में। और आप इसे चाहें तो स्टोर कर लीजिए, इमीडिएटली आप यूज़ कर सकते हैं, स्टोर भी कर सकते हैं। जैसे कई बार हमारे पास टाइम नहीं होता है ना कि बनाओ, फ्रेश बनाओ, तो आप दस से पंद्रह दिन स्टोर भी कर सकते हैं। फ्रिज में ही करिएगा, बाहर मत करिएगा। छन्नी के हेल्प से हम छान लेंगे इस पानी को और ये हमारा बढ़िया सा मिक्सचर बन के तैयार हो गया है। आप इसको हेयर पैक में यूज़ कर सकते हैं, आप इसे Shampoo में मिलाकर यूज़ कर सकते हैं, इसमें थोड़ा सा ऑयल मिला के ऑयलिंग कर सकते हैं। बहुत तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं। स्प्रे बॉटल में डाल के ना स्प्रे भी कर सकते हैं Grey hair पे, जब आपके पास टाइम नहीं हो हेयर पैक लगाने का।
या फिर दोपहर के टाइम, शाम के टाइम, तो आप स्प्रे भी कर सकते हैं Grey hair पे, तो Grey hair पे कलर ना बरकरार रहेगा। मैं बना रही हूँ आज हेयर पैक, तो मैं आपके साथ हेयर पैक ही शेयर करूँगी। ये देखिए कितना बढ़िया सा डिकॉक्शन हमारा बनके तैयार हो गया है। इसका कलर देखिए, जैसे ही ठंडा हो जाएगा ना, कुछ इस टाइप का इसका कलर हो जाएगा, है ना, बिल्कुल डार्क ब्लैक। और इस तरह से आप होममेड Shampoo भी बना सकते हैं, इसमें थोड़ा सा Shampoo मिक्स करके। चलिए बनाते हैं अपना आज का हेयर पैक। मैंने ले लिया है एक कंटेनर, एक बोल, और इसमें हम ऐड करेंगे, हम इस कंटेनर में हम ऐड करेंगे एक ऐसा पाउडर जो नेचुरली बालों को ब्लैक करता है। क्या करता है वो, क्या है आप सबको पता है, कई बारी शेयर किया है, वो है इंडिगो पाउडर। इंडिगो दोस्तों, इंडिगो लीव्स का पाउडर है, कोई भी केमिकल नहीं है। अगर आपको इंडिगो सूट नहीं करता, आपको लगता है कि केमिकल है या मेरा वाला इंडिगो पाउडर अच्छा नहीं है, तो मैं आपसे कहूँगी कि इंडिगो पाउडर का ब्रांड चेंज करके देखिए। It's a saviour guys. जिन लोगों के भी Grey hair है ना, इंडिगो पाउडर एक सेवियर की तरह है जो बालों को ब्लैक करने का नेचुरल तरीका है। कोई केमिकल यूज़ नहीं करना है आपको, सिर्फ इंडिगो पाउडर ले लीजिए। अमेज़न पे सर्च कर लेंगे, ऑनलाइन सर्च करेंगे, बहुत सारे ब्रांड्स में आपको इंडिगो पाउडर अवेलेबल है। आप चाहेंगे तो मैं अपने ब्रांड की लिंक भी आपको दे दूंगी जो मैं यूज़ कर रही हूँ। मुझे कमेंट करिएगा और मैं मेंशन कर दूँगी कौन सा मैं यूज़ कर रही हूँ। ठीक है, अच्छे ब्रांड का यूज़ करिए, परफेक्ट कलर आपको मिलेगा। साथ में मैंने इसमें डाला है एलोवेरा जेल एक बड़ा चम्मच, और इसमें ये डिकॉक्शन थोड़ा थोड़ा सा ऐड करेंगे। अब इस पैक की खासियत क्या है, इसमें मैंने कोई मेहंदी नहीं मिलाई है, मेहंदी की ज़रूरत नहीं, क्योंकि मैंने कॉफ़ी आंवला ऐड किया है, बीटरूट ऐड किया है। जिन लोगों को मेहंदी से प्रॉब्लम है उनके लिए परफेक्ट पैक है। ठीक है, इस पैक को बनाकर हम इमीडिएटली लगा सकते हैं। मेहंदी हो तो सोक करना पड़ेगा ना, तो मेहंदी को डिच करिए और इस पैक को लगाइए, इंस्टेंटली बन के तैयार हो जाता है। और बहुत अच्छा कलर देखा है, वीडियो की शुरुआत में आपने देखा ही कि कितना बढ़िया कलर आया है मेरे बालों में। बस पेशेंटली इसको बनाइएगा और पेशेंटली लगाइएगा, इसे हमें रखना नहीं है, तुरंत से लगा लेना है। ठीक है, और इस ये जब डिकॉक्शन हल्का गर्म था ना तो ही मैंने पैक बनाया है, ये भी आप ध्यान रखिएगा। बिल्कुल ठंडा करके डिकॉक्शन नहीं मिलाना है, जो इसका पानी है हल्का लूकवार्म रहे, गर्म रहे तो भी, तो तभी आपको इंडिगो पाउडर में मिलाना है। यहाँ आप देख लीजिए मेरे बाल गोल्डन हो गए हैं, अप्रॉक्सीमेटली ट्वेंटी डेज़ हो चुके हैं मुझे हेयर पैक लगाए, और इस तरह से बाल हो जाते हैं जब फेड आउट होने लगता है, गोल्डन हो जाते हैं। और अगर मैं एक दो महीने तक नहीं लगाऊंगी कोई भी हेयर पैक तो वो वाइट नज़र आने लगेंगे, ग्रे नज़र आने लगेंगे, जो रूट से नज़र आने लगते हैं। ठीक है, तो इन बालों को मुझे करना है ब्लैक, क्योंकि ये कलर तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। मैं वीडियो वगैरह शूट करती हूँ, सामने से देखो तो बहुत ही ख़राब लगता है। तो इन्हें हमें करना है ब्लैक, कन्वर्ट करना है। चलिए मेरे साथ आप भी करिए। I hope आप सबने पैक बना लिया है और इस तरह से इवनली आपको अप्लाई कर लेना है। मेरे एक साइड पे Grey hair है, दूसरे साइड नहीं है, दूसरे साइड शायद एक या दो होंगे, बट अगली साइड पे आप देखिए बहुत सारे Grey hair हैं जो गोल्डन नज़र आ रहे हैं आपको। तो इवनली अप्लाई कर लीजिए, जहाँ पे Grey hair है अच्छे से वहाँ पे आपको अप्लाई कर लेना है।
है ना? अच्छे से Grey hair पे अप्लाई कर लेना है और आप चाहें तो पूरे बालों में लगा सकते हैं या फिर आगे की तरफ ही लगा सकते हैं जहाँ भी आपको Grey hair है। मैं कोशिश करती हूँ जितना पैक है ना, पहले जहाँ ग्रे है वहाँ लगा लेती हूँ, बाकी जो बचा रहता है पूरे बालों में लगा लेती हूँ। चलिए फास्ट फॉरवर्ड मोशन में इस पैक को लगा लेते हैं। तो मैंने अच्छी तरीके से अपने बालों में लगा लिया है। मैंने इसमें मिलाया है एलोवेरा जेल भी। तो जिन लोगों के बाल ड्राई रफ़ हो जाते हैं इंडिगो लगाने से, उनके बाल ये बिल्कुल भी नहीं होने वाले हैं rough and dry. Aloe vera gel मिला सकते हैं, दही मिला सकते हैं थोड़ी सी। मैंने कॉफ़ी एंड बीटरूट मिलाया है जिससे बाल ना आपके काफ़ी सिल्की रहने वाले हैं, आपको दिखाऊंगी बाद में। देखिए इस तरफ मुझे Grey hair थे तो मैंने कोशिश किया है कि अच्छे से इसे कवर कर लूँ डबल ट्रिपल लेयर से और बाकी पूरे बालों में लगा लूँ। अब लगाने के बाद देखिए इस तरह से लगा लिया है और बन बना लिया है। शावर कैप पहनना बहुत ही मस्ट है। बिना शावर कैप के ना बाल आपके बहुत जल्दी ड्राई हो जाते हैं और फिर टूटने लगते हैं। मैं चाहती हूँ कि इंडिगो का कलर, इसकी गुडनेस आए मेरे बालों में, तो मैं इसे कवर करके रखूँगी। मैक्सिमम आप दो घंटे के लिए रख सकते हैं, एक घंटे में वैसे कलर आ जाता है, बट लॉन्ग लास्टिंग इफेक्ट के लिए ना आप दो घंटे रखिए, कोई दिक्कत नहीं है। बालों में कलर देखिए आप, दिख रहा है ना। आप लोग कहते हैं कि बाल आप उठा के नहीं दिखाते हो, उल्टे करके नहीं दिखाते हो, हर तरफ से दिखा रही हूँ मैं। आप अच्छे से देख लीजिए, जूम करके देख लीजिए, पॉज करके देख लीजिए और दोबारा से देख लीजिए। आप देख लीजिए कितना बढ़िया कलर आया। कैसे कह देते हो आप लोग कि होम रेमेडीज़ काम नहीं करती हैं। वो मार्केट वाले केमिकल डाई मैंने तो टच भी नहीं किया आज तक, और आपसे भी कहूँगी कभी टच मत करिए, आपके सारे बाल ना गायब हो जाने वाले हैं। यूज़ करिए ये Homemade hair dye, इंडिगो के साथ बना हुआ, बहुत ही अच्छा कलर आने वाला है। और जिन लोगों के बाल बहुत ज़्यादा वाइट है, मेरे तो थोड़े हैं, जिनके पूरे ही वाइट है ना, आप पहले मेहंदी लगा लीजिए एक बार और उसके बाद इस पैक को लगाइए। आप देखिए नेचुरल सा ब्लैकिश कलर आपको मिलेगा, ऐसा भी नहीं लग रहा कोई हेयर डाई लगाया हुआ है, बिल्कुल नेचुरल सा टेंट आया है एंड बहुत ही बढ़िया है। ज़रूर से ज़रूर इसे ट्राई करिए। अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई है, कोई भी क्वेश्चंस हैं मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा। वीडियो को लाइक एंड शेयर करिएगा। एल्डरली के साथ जिन लोगों को ना बहुत प्रॉब्लम होती है Grey hair की, हमेशा मुझसे भी बहुत लोग पूछते हैं कि भाई हम तो कलर लगाते हैं, कैसे आए मेहंदी पे, इंडिगो पे। आप एक बार ट्राई करिए, दो बार ट्राई करिए, आपको डेफिनेटली रिजल्ट मिलेगा अगर आप पहले से हेयर डाई लगाते आए हैं तो भी। एंड मैं बिल्कुल रॉ एंड रियल वीडियो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। जस्ट हेड वॉश करके आई हूँ और आपके साथ शेयर कर रही हूँ। मैंने अभी तक कोम भी नहीं किया, आप देख सकते हैं, है ना। तो I hope आपको ये रिज़ल्ट पसंद आया हो, इसे ट्राई ज़रूर करिएगा और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी अपने फीडबैक शेयर कर सकते हैं, it's me Manisha Pranay पे। चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ। Till then take care and bye bye.